वैसे तो दिवाली बहुत खुशी का मौका होता है लेकिन कई बार इस मौके पर चौका मालने के चकर में हमारे अक्टर्स हिट विकेट हो जाते हैं क्यूंकि फेस्टिव स्पिरिट को कैश इन करने के लिए कई बार बहुत बड़े बजट की मूवीज दिवाली के अराउंड रिलीज की जाती हैं मगर अक्सर ये फिल्म्स उस सुदली बॉम के जैसे निकलती हैं जो बिना आवाज किये बुझ जाती हैं और ये ट्रेंड आज का नहीं बहुत पुराना है जाने मन, सावरिया, ब्लू, थक्स ओफ हिंदुस्तान, ठैंक गॉड और राम सेतू दिवाली एक बार फिर से आ गई है और इस साल की बिग दिवाली रिलीज एपन्स तो बी टाइगर 3 रिलीज़ेस्ट सिक्स यर्स आफ्र टाइगर जिंदा है दो फिल्म विटनेसे सलमान खान और काट्रीना कैफ रिउनाइट ओन दे बिग स्क्रीन आफ्र फोर यर्स तभी तो खुद दिरेक्टर मनीश शर्मा ने बताया कि नौट ओनल दिस फिल्म have 12 massive action sequences अकेले सल्मान खान की एंट्री ही 10 minutes की है thus giving his fans ample amount of time to give him a mass welcome वैसे बाई आरेफ को ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है सल्लू भाई की जोडी कैट से ज्यादा दिवाली के साथ अच्छी रही है some of the biggest game changing hits of his career have all been released around Diwali right from Karan Arjun to Bodyguard to Prem Ratan Dhanbayo the festival of Diwali has been rather lucky for Salman और अब की बार तो वो अपने Tiger अवतार में आ रहे हैं जिसकी already इतनी बड़ी fan following है which is why we firmly believe that not only can Tiger 3 prove to be the biggest Diwali earner in the history of Bollywood but also might, just might break Pathan and Jawaan's records as well बाकी वर्डिक्ट तो जन्ता सुनाएगी once it surpasses the Monday Litmus test Did you catch Tiger 3 Cup first day first show? When do you plan to watch it? Let us know in the comments and make sure to subscribe to Shosha for all things entertainment